दोस्तों, मैं faraz malik. हल्द्वानी का मामला कल मैंने आप लोगों को बताया था। तकरीबन साढ़े चार हज़ार घरों पर संकट मंडराया हुआ है। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने इन घरों को तोड़ने के आदेश दे दिए हैं, क्योंकि हाईकोर्ट का कहना है कि ये ज़मीन जो है वो रेलवे की है और रेलवे की ज़मीन पर अतिक्रमण किया हुआ है। रेलवे ने कहा कि अवैध कब्जा करके लोगों ने यहाँ पर घर बनाए हैं। तकरीबन साढ़े चार से पाँच हज़ार घर हैं और यहाँ पर लगभग साठ हज़ार लोग रहते हैं। चालीस हज़ार यहाँ पर वोटर हैं, बाकी बच्चे हैं। यहाँ पर आबादी मुसलमानों की ज़्यादा है। सात से आठ मस्जिदें हैं, कई मदरसे हैं, धर्मशाला है और कुछ मंदिर भी यहाँ पर मौजूद हैं। मुसलमानों की आबादी यहाँ पर ज़्यादा है, नॉन मुस्लिमों की कम है। मुसलमानों की तरफ से इस फैसले के ख़िलाफ़ बाहर निकलकर विरोध प्रदर्शन करते हुए दुआएं की जा रही हैं। सर्द रातों में बैठकर लोग रोड पर गिड़गिड़ाते हुए अल्लाह से दुआएं भी कर रहे हैं कि इस मुसीबत को हमारे ऊपर से टाल दे। महिलाएं, बच्चे, बुज़ुर्ग सभी लोग इस सर्दी के मौसम में सड़कों पर निकलकर कैंडल मार्च निकाल रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं। फिलहाल हाई कोर्ट ने आदेश दिया, जिसके बाद प्रशासन की तरफ से, रेलवे की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है। सात दिन का समय दिया गया है हल्द्वानी के उन लोगों को कि सात दिन के अंदर ख़ुद ही अपना अतिक्रमण हटा लें, वरना अगर हम हटाएंगे सात दिन के बाद तो जो खर्चा आएगा वो खर्चा भी हम आप लोगों से ही वसूलेंगे। फ़िलहाल अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। कई सारे लोगों ने कल comment किया कि इन लोगों को सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए, ये लोग जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं। जी बिल्कुल, मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है और सुप्रीम कोर्ट में अब ये मामला 5 जनवरी को सुनवाई के योग्य होगा। कांग्रेस के एक विधायक हैं सुमित हृदयेश, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जो वहाँ के वरिष्ठ वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के सलमान खुर्शीद, उनके द्वारा याचिका दायर करवाई है और अब 5 जनवरी को इस मामले पर सुनवाई होगी। देखते हैं कि कोर्ट उत्तराखंड हाई कोर्ट के इस फैसले पर रोक लगाता है, इन लोगों को स्टे देता है, या फिर सुप्रीम कोर्ट भी उत्तराखंड हाई कोर्ट के फैसले पर ही टिका रहता है और जो 7 दिन का समय दिया है उसी समय पर प्रशासन को अतिक्रमण हटाने का आदेश देता है। वैसे लोगों को उम्मीदें हैं सुप्रीम कोर्ट से कि सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई सही फैसला सुनाएगा, एकदम से इस तरह का फैसला नहीं देगा कि 7 दिन का समय है और इन घरों को गिरा दो। लोगों को सुप्रीम कोर्ट से काफ़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि ये कोई छोटी मोटी आबादी नहीं है, तकरीबन साठ हज़ार लोगों की आबादी है। इस ठंड के मौसम में लोगों का कहना है कि हम कहाँ जाएंगे, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, यहाँ पर स्कूल कॉलेज भी बने हुए हैं, बुज़ुर्ग हैं, बीमार हैं, कहाँ जाएंगे, कहाँ पर जाकर घर बसाएंगे। काफ़ी सारे लोगों का कहना है कि अभी तक ये ज़मीन राज्य सरकार के अंडर में आती थी, लेकिन अब अचानक से ये ज़मीन रेलवे की कैसे हो गई। फ़िलहाल रेलवे की तरफ से और पुलिस प्रशासन की तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतज़ार होगा। लोगों को उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट कोई सही फैसला सुनाएगा। फ़िलहाल देखते हैं कि 5 जनवरी को क्या फैसला आता है। सुप्रीम कोर्ट की बात चली है तो यहाँ पर एक खबर और आ रही है नोटबंदी से जुड़ी। आप सभी को याद होगा 2016 में जब मोदी सरकार ने रात को 8 बजे नोटबंदी की थी तो उसके बाद काफ़ी सारे लोगों ने इस नोटबंदी का विरोध किया था और इस विरोध के चलते हुए कई सारी याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई थीं, जिसमें से अभी भी अट्ठावन याचिकाएं इस नोटबंदी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर की हुई थीं, जिसको आज सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया और नोटबंदी को सही ठहराया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नोटबंदी मोदी सरकार ने जो की थी वो एक सही फैसला था, काले धन के ख़िलाफ़, मानव कल्याण के ख़िलाफ़, यानी बिल्कुल ठीक किया था मोदी सरकार ने नोटबंदी करके। याचिकाएं जितनी भी थी उन सभी याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, जिसके बाद केंद्र सरकार को राहत मिली। तो फिलहाल नोटबंदी काफ़ी अच्छी थी सुप्रीम कोर्ट की नज़र में भी। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट को लेकर ये कुछ अपडेट थे जो मैंने आपके सामने रखे। दुआ करिएगा सब कुछ ठीक हो। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।